जय श्री केदार दोस्तों, एक बार फिर से भारी स्नोफॉल की वजह से केदारनाथ धाम में यात्रा को रोका गया है। अभी फ़िलहाल कोई भी सूचना नहीं है कि यात्रा कब से शुरू की जाएगी, लेकिन यहाँ पे मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि सोनप्रयाग में बीते दिन भी काफ़ी लोगों को रोका गया था। ग्यारह बजे के बाद से सोनप्रयाग से आगे नहीं भक्तों को आने दिया जा रहा है और वहीं जो लोग गौरीकुंड पहुँच चुके हैं उन्हें सिर्फ उनकी बुकिंग के आधार पर ही आगे जाने दिया जा रहा है। गौरीकुंड से भी डेढ़ बजे के बाद में किसी को भी ऊपर जाने के लिए आज्ञा नहीं है। तो दोस्तों, अगर आप प्लानिंग कर रहे हैं तो मैं आपको ये ही कहना चाहूँगी कि आप मौसम की अपडेट के साथ में अपनी यात्रा की प्लानिंग करें। फिलहाल अगर आप जहाँ रुके हुए हैं वहीं शासन प्रशासन ने आपको रुकने के लिए कहा है जब तक कि स्नोफॉल कम ना हो जाए या मौसम बिल्कुल साफ ना हो जाए। दोस्तों, अगर केदारनाथ में महंगाई को लेकर बात करें तो गौरीकुंड और केदारनाथ में अभी बहुत ज़्यादा महंगाई की गई है लोगों के द्वारा, क्योंकि इस वक्त बहुत ही कम वहाँ पर पर्याप्त चीज़ें हैं और लोग बहुत अधिक हैं। तो आप अपने बजट का भी ख्याल रखें यात्रा करने से पहले। आगे आने वाली अपडेट के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके, ताकि आपको डेली न्यू अपडेट्स प्राप्त हो सके। दोस्तों, मैं यही कहना चाहूँगी कि फ़िलहाल आप मौसम की अपडेट को देखकर ही अपनी यात्रा की प्लानिंग करें। इसी प्रकार बद्रीनाथ धाम में भी यात्रा को रोक दिया गया है। फिलहाल हैवी स्नोफॉल के कारण वहाँ भी यात्री नहीं जा पा रहे। कमेंट बॉक्स में लिखना न भूलें। हर हर महादेव, जय श्री केदार।